चौदह वर्षों का यह एक सपना है जो कि बिहार के इस रेलखंड को नई रेलवे लाइन से कनेक्ट किया जाएगा। ऐसे में यह प्रोजेक्ट कब तक कंप्लीट होगा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। दरअसल हम बात कर रहे हैं सुपौल से अररिया के बीच बनने वाला रेल प्रोजेक्ट के अपडेट के बारे में। चौदह सालों से यह प्रोजेक्ट लंबित है और ऐसे में यहाँ के यात्रियों को अब तक ट्रेन का सुविधा नहीं मिल पाया है। इस रेलखंड पर आने वाले समय में 12 नए रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे। और आपको बता दें कि सुपौल से अररिया के लिए बनने वाला रेलवे लाइन के लिए जमीन अधिग्रहण अंतिम चरण में है। ऐसे में जिला के पश्चिमी क्षेत्र में अब जल्द ट्रेन की सीटी भी सुनाई देगी और पैसेंजर इसे सफर भी करेंगे। सुपौल अररिया रेल प्रोजेक्ट पर काम तेजी से चल रहा है। जमीन अधिग्रहण का कार्य अंतिम चरण में है, जैसा कि हमने आपको बताया। और इसके साथ ही भूअर्जन विभाग की ओर से भी अधिकृत जमीन रेलवे को सौंपा जाएगा, जिसके बाद इस प्रोजेक्ट का काम तेजी से चालू होगा। यह रेल मार्ग जिला के भरगामा से रानीगंज और अररिया प्रखंड होकर गुजरेगी। अररिया जिला में सात सौ पैंसठ एकड़ जमीन अधिग्रहण किया गया है, जिसमें रानीगंज प्रखंड में 405 एकड़ और भरगामा रेलखंड में 245 एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया गया है। रेलवे लाइन की कुल लंबाई पंचानवे किलोमीटर होगी, जिसमें कि अररिया जिले में रेलवे लाइन की लंबाई 41 किलोमीटर बिछाई जानी है। इस रेल मार्ग पर कुल आठ क्रॉसिंग होंगे और छह रेलवे हॉल्ट। इस मार्ग पर सुपौल अररिया को छोड़कर 12 नए रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे, यानी कुल मिलाकर 14 रेलवे स्टेशन इस रूट पर रहेंगे, जिसमें कि अररिया कोर्ट के बाद मिर्जापुर, बसौटी, रानीगंज, भरगामा, खजूरी बाजार, जदिया, लक्ष्मीपुर के साथ साथ कई अन्य रेलवे स्टेशन को तैयार किया जाएगा। यह रेलमार्ग सुपौल जिला के सुपौल, पिपरा और त्रिवेणीगंज प्रखंड होकर गुजरेगी, जिस पर मिट्टी भरने का काम तेजी से चल रहा है। आने वाले नए लेटेस्ट अपडेट में बात करेंगे अन्य जानकारी के बारे में। फिलहाल आपको बता दें कि 2009 में इस प्रोजेक्ट का शिलान्यास रखा गया था, जिसके बाद से यह काम अब जाके तेजी से चालू हुआ है। इस वीडियो को आगे शेयर करें और साथ ही नई ट्रेनों का लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।